पंदेर साब किस तरह से देखते हैं, आज 200 दिन पूरे हो गए हैं धरने को, मोर्चे को, कैसे देखते हैं? आज देखें ये बड़ी सफलता है, दोनों मोर्चे की केक, किसान मज़ूर मोर्चा और सक्यम एनपी की, क्योंकि बड़े शब्दिक हमले हमारे उपर किये गए, भाजपा के दुबारा हमें बदनाम करने के लिए खालस्तान का टैक लगाया गया, लेकिन लोगों ने माना नह हमारे उपर जिस तरह से शीट सुब करन जी को शहीद किया गया, 433 किसान शहीद किये गये, बैरिकेटिंग करके दिवार बना कर हाई वे के हमें रोका गया, इतके बाव जो का आप सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात हो, इसके बीच हम डटे रहें, और बड़ी सफलता से, जोख्सबा का चुनाव था, वो हो चुका, आप उस टाइम भी बैठे रहें, लेकिन उसके बाद नई सरकार भी बन गई, बातचित के लिए भी कोई आगे उधर से भी नहीं आ रहा है, इधर से भी कोई पहल नहीं हो रही है, तो कैसे एक सिरे चड़ेगी ये बाद, देख करनी उनकी मर्जी है, और हमारा मानना है और ये अंदोलन बादाड हो रहा है, और भी अंदोलन बड़ेगा, जब तक हमारी मांगे-मानी नहीं जाए जाएंको तक अंदोलन चलता रहेगा, इसका भुविष जो है, इस अंदोलन का बड़ा उजवल है, तो क्या लगता है, कि अभी यह अंदोलन जो है वो लगातार कलेगा या अभी जो चुनाव हो रहे हैं कहीं न हमजदोरों की मांगे हम लगातार उपर अंदोलन करते रहें और करते रहें को एक जो बयान आया कंगना रनोत का और उसके बाद बयान के बाद सिंफमरंजिन सिंग मान का जो बयान आया कैसे देखते हैं आप दुन्हूं बयान अगर भाजपा उनके बयान से अलग हुई है तो मुझे लगतभा उनको पजापता का रवाई हून Huawei हो नहीं चाहिए अब मान साब का ब्यान वो उनका अधिक जवाब दे सकते भी उन्होंने किस अंदर में अपना ब्यान दिया इस तरह से देखते हैं आप क्योंकि लगातार सुप्रीम कोट भी अब आपके इस धरने को ले करके इंटर्विन कर रहा है और उनने का कि आपस में बैठ करके बात करें पंजाब और हर्याना की सरकारें जो प्रशाशनिक अधिकारी हैं वो बात करें रास्ता एक एक जगह का खोला जाए तो कैसे देखते हैं आप इस देखिए कोट का तो अभी निरने आ रहा हम तो पांच महीन इसे कहरें भी रास्ता खोला जाए हमारा रास्ते खोलने के उपर तो कोई विवाद नहीं है रास्ता हर्याना सरकार नहीं खोलना चाहती उनकी मर्जी है अब खोलना ना खोलना जहां तक मसलों का हल करने का सवात है हमारे तो दर्वाजे खुले हैं अब सरकार ने मसले का हल करना नहीं करना उनकी मर्जी है जहां तक कोई कमेटी का सवाल है किमेटी है तो सरकार या इस तरह से बनाती है पिए मसलों को बिगाड़ने के लिए कमेटी मसले का हल नहीं सरकार सीधी बात करें मसले का हल करें तो क्या आप लोग तयार हैं कि कोई आप लोगों की तरफ से पहल होगी सरकार को इन्वाइट करने के लिए कि आएं और हम बात करने के लिए त्यार हैं हमने तो हर जगा से मांग पत्र अपने भेजी रखे हैं आपके माध्यम में लगातर बोल रहे हैं जब मर्जी सरकार को चाहे हमें बुलाए हम बातचीत के लिए तयार हमारा तो रास्ता खुला है हमने तो रास्ता बंदी नहीं किया आज की जो महा पंचायत ये रखी गई है इसके दर क्या फैसला हो सकता है शाम को आपको निरुनाए नजर आएंगे जो भी हमने करेंग तो अब अंदूलन को और ज़्यादा दार दी जा सकती है या इसी तरह से जो अभी चलेगा इसी तरह से चलने वारा है नहीं धार देंगे बड़े अंदोलनों में आलान होंगे बड़ी बाते आने वाले समय आपको नजर आएंगे अब एक लगातार कहा जाता है कि किसान अब हर मुद्दे के अंदर आने लग गए हैं जैसे तीन जो कानून आए हैं वो जो क्रिमिनल कानून आए हैं अब उनके लिए भी किसान आ गए हैं पहले क्रिशी कानून के लिए तक तो ठीक था लेकिन अब हर कोई जो भी मुद्दा तो किसान मेजदूर के बादिया है तो क्रिमिनल लौ तो पूरे देश को परवाब्त करते हैं और हरक को इस देश में अपनी बात करने का बात रखने का अधिकार है तो जो पीड़त तब का होता वो अधिक बोलता है हम पीड़त है हर्याना सरकार को इस बात का जवाब तो 1 He家 को मिल जाएगा, पहले MP लेक्षन में मिल गया है अगर अगर मसले हल की होग तो अहराणे के लोग जवाब देंगे कि उनकी जो फिल्म बन रही है, वहाँ धंकिया मिल रही है, जो बना रहे है, सेंसर बोर्ड को धंकिया मिल रही है, क्या केना काएंगा? मुझे नहीं लगता कोई उनको धमका सकता सरकार कितनी बड़ी protection है हम तो बस यही कहते हैं कोई भी film किसी भी धार्मुक समधाय विशेश की भावनाओं को भड़काने वाली हो समाज में जहर फैलानी वाले हो उसके उपर sensor board को कारवी करने ही जिसको रोकना चाहिए प्यापसी भाईचारे में फूट ना डले मेरा आखरी सवाल है कि कहीं ना कहीं एक तरफ का रास्ता कोलने के लिए कोई रजामंदी बनाने की कोशिश करेंगे कि आम जन को भी प्रेशानी ना हो हम तो कहते हैं सब रस्ता खोल दे हमारा रस्ते खोलने में कोई अपत्ती नहीं यह यह सरकार ही रस्ता नहीं खोलना चाहिए यही कहते हैं कि आप फिर ट्रेक्टर टेली लेकर जाने के उपरा डे हुए यह तो हमारा निर्ने है सवाल तो यह नहीं है सवाल है भी आपको रस्ता बंद करने का कोई सब्धाने का अधिकार नहीं है